Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको ये स्वेटर बनाना सिखाऊंगी। ये जो मैंने बनाया है वो 32 चेस्ट के लिए बनाया है। तो इसकी जो आप इस तरीके से नापेंगे तो 16.5 इंचेस इसकी ये विड्थ है और जो लेंथ है इसकी वो हो रही है 22 इंचेस। तो इसमें जो यार्न यूज़ हुई है वो 300 ग्राम के यार्न यूज़ हुई है। लेकिन अगर आप कोई और यार्न और कोई और क्रोशिया आप लेते हैं तो यार्न का अंतर भी आ जाता है, यार्न भारी और हल्की होती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
तो देखिए, आज मैं इसका स्वेटर बनाना सिखाऊंगी। ये जो pattern है वो मैंने बनाया हुआ है, उसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है कि किस तरीके से बनाना है, किस तरीके से स्टार्टिंग चैन लेनी है, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो देखिए, यहाँ पे मैं जो क्रोशिया यूज़ कर रही हूँ वो कर रही हूँ three point five zero M M का, और यार्न है ये हॉबी स्टोर यार्न है। तो देखिए, अगर आप कोई और यार्न और कोई और क्रोशिया यूज़ करते हैं तो आपका जो साइज़ है वो चेंज हो जाएगा। तो आप देखिए क्या करेंगे कि चेस्ट नाप लीजिए, पहले फ्रंट बनाएंगे इस स्वेटर का, आप सबसे पहले फ्रंट बनाइएगा, चेस्ट नाप लीजिए, उसका जस्ट आधा कीजिए और फर्स्ट रो बनाइए। यहाँ पे 13 के मल्टीपल चैन स्टार्टिंग चैन लेंगे प्लस वन, तो मैंने वीडियो में बताया हुआ है पूरा। तो यहाँ पे आप पहले फर्स्ट रो बनाएंगे, उसको नाप लीजिए, जितनी आपको चेस्ट चाहिए उतनी हो गई, चेस्ट का जस्ट आधा, और फिर उसके बाद आप आगे का काम कीजिएगा। बॉर्डर हम बाद में बनाएंगे और अब ये पहले हम बीच का हिस्सा बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने 18 रो बनाई है ये वाली। यहाँ पे हमने, मैंने जो स्टार्ट किया था 130 चैन से स्टार्ट किया था। तो यहाँ पे जो फर्स्ट रो में बॉक्स हैं वो 10 बॉक्स आए हैं और सेकंड रो में 9 है, फिर 10 है, फिर 9 है, फिर 10 है, फिर 9 है, ठीक है। तो फिर ये इसके एजेस हैं, इसको मैं आपको आगे बताऊंगी किस तरीके से बनाने हैं। तो पहले यहाँ से लेके मैंने यहाँ तक बना लिया। पहले हम आर्म होल का शेप देंगे। आर्म होल का शेप किस तरीके से देना है, हमने स्टार्ट की ये वाली टेंथ, टेन बॉक्स इसमें आ रहे हैं, 9 बॉक्स इसमें आ रहे हैं, फिर 10 बॉक्स इसमें, 9 बॉक्स इसमें। तो अब जब हम आर्म होल घटाएंगे तो 10 बॉक्स वाली जो रो है उसमें आर्म होल घटाएंगे। तो आप कोई भी साइज़ बना रहे हो, कोई भी pattern बना रहे हो, किसी भी साइज़ के लिए कोई भी यार्न, कोई भी क्रोशिया लिया हो, तो आपने सिर्फ आप देख लीजिए कि किस तरीके से आपको ये आर्म होल घटाने हैं, गला किस तरीके से बनाना है ये, तो आपको इसमें आसानी हो जाएगी और कोई भी साइज़ बना पाएंगे आप। तो देखिए हमने जो टेंथ वाली रो है इस पर आर्म होल घटाएंगे। तो आर्म होल घटाने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट वाला बॉक्स है इसको नहीं बनाएंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे सेकंड वाले बॉक्स से। तो फर्स्ट वाला बॉक्स अभी इसको छोड़ देंगे और सेकंड वाले बॉक्स से स्टार्ट करेंगे। मैं बताती हूँ, ये इस रो में हम आर्म होल घटाएंगे, फिर उससे नेक्स्ट वाली रो में मैं आपको गला बनाना बताऊंगी। तो ये pattern पूरा डिटेल आपको वहाँ मिल जाएगी किस तरीके से स्टार्ट करना है, तो ये देख लीजिएगा आप। तो यहाँ पे हम ये देखिए, ये पहले हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे थे इस रो को, अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है।
एक वीडियो में पूरा कवर नहीं हो पाता, इसलिए मैंने पैटर्न इसका अलग से ही बता दिया। और ये जो रो है वो हर बार इसी तरफ से बनेगी, एक तरफ से ही बार बार रो बनानी पड़ेगी हमें, पलट के वापस नहीं आएंगे इस स्वेटर में। ये जो फ्रंट साइड है तो पहले आप हमेशा फ्रंट बनाइएगा, फिर उसके नाप से बैक साइड बनाइएगा। तो देखिए यहाँ से हम चैन वन बनाएंगे और जिस तरीके से बना रहे थे टू थ्री फोर फाइव सिक्स और ये सेवन्थ वाला ये यहाँ पे। अब देखिए तो देखिए ये इसी तरीके से बॉक्स बनेंगे जैसे हम बनाए थे। यहाँ पे हमने फर्स्ट वाला छोड़ दिया है और यहाँ पे लास्ट वाला बॉक्स नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो हम यहीं तक बॉक्स बनाएंगे, फर्स्ट वाला और लास्ट वाला बॉक्स नहीं बनाएंगे, तो इससे हमारे आर्म होल का शेप आ जाएगा। तो मैं बहुत इजी तरीके से आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ, बहुत इजी है, बस आप पैटर्न सीख लेंगे तो बनाना मुश्किल नहीं है इसको। तो मैं ये वाले नाइन सॉरी एट बॉक्स बनेंगे सिर्फ इसमें, इसमें नाइन है, इसमें एट बॉक्स ही बनाएंगे। तो इस बॉक्स को बना के मैं आगे आपको गला बनाना घटाना बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पे हमने टेन बनाए थे, तो देखिए इसमें हमने फर्स्ट वाला और लास्ट वाला ये बॉक्स नहीं बनाए हैं, तो ये हमारा आर्म होल लगे। बाद में आधे आधे स्टिच, आधे आधे बॉक्स इस तरफ बनेंगे, पूरे में ही बनेंगे आधे आधे बॉक्स, तो इसलिए हमने यहाँ पे ये अभी नहीं बनाया। अब देखिए गले का शेप देंगे, तो ये जो है इसमें हमारे देखिए one two three four five six seven eight nine box आ रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ से वन टू थ्री फोर यहाँ बनाएंगे और वन टू थ्री फोर यहाँ बनाएंगे। तो ये पहले इस तरफ का गला बनेगा इस तरफ से ही, फिर दोबारा जब स्टार्ट करेंगे तो फिर यहाँ से स्टार्ट करेंगे, फिर दूसरी तरफ के गले का शेप देंगे। तो देखिए अब जो हम ये वाली ये रो है इसको इस तरीके से स्टार्ट करेंगे जैसे हम इसको स्टार्ट कर रहे थे। आपको जो वीडियो देखेंगे आप पिछला, उसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी कि ये इस रो हमने कैसे स्टार्ट की थी, वैसे मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। तो अब हम यहाँ से ये देखिए यहाँ से यार्न लगाएंगे, ये पिंक कलर वाली यार्न है, जो नेक्स्ट रो बना रहे हैं वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। आप कोई भी साइज़ बना रहे हैं गला और आपको हाँ आर्म होल इसी तरीके से बनाने हैं। तो ये आर्म होल में भी हमारा इतना यहाँ से आर्म होल इतना हो जाएगा। तो अगर आपको चाहिए कि आपको आर्म होल थोड़ा और ज़्यादा बड़ा चाहिए तो आप एक रो और बना लीजिए, उसके बाद आप इसको आर्म होल को गले का शेप देना शुरू कीजिए, ठीक है। चैन सेवन बनाएंगे, ये देखिए, इस, ये जो है इसकी फ़र्स्ट रो है, ये ग्रे वाला जो बॉक्स है इसकी ये फर्स्ट वाली रो है। यहाँ पे हमने यार्न जोड़ी है और सेवन चैन बनाएंगे, one two three four five six seven. First वाली चैन छोड़ेंगे और सिक्स में से स्टिच लेंगे, one two three four five six, और सेवन्थ वाला स्टिच यहीं से लेंगे जहाँ से हमने ये रो स्टार्ट की है। और ये वन, दो दो में से निकालते जाएंगे, two three four five six और ये सेवन। फिर देखिए स्टिच को उठाएंगे, one two three four five six seven, और ये नेक्स्ट वाले इस जो बॉक्स की ये रो है यहाँ से हम स्टिच उठाएंगे। तो ये जो pattern मैंने बनाया है इसकी पूरी डिटेल आपको पिछले बॉक्स में मिलेगी। अगर मैं इसमें ये pattern बनाती, बनाना आपको सिखाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो उसमें मैंने pattern किस तरीके से, रो किस तरीके से स्टार्ट करेंगे ये डिटेल मैंने बताई है। तो यहाँ पे हमने एक ये कम कर दिया और यहाँ पे हमने यहाँ से स्टार्ट किया है। सेम वही रो है, बस स्टार्ट हमने एक इस वाली को, पिंक वाली को इस तरीके से स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे हम one two three four box बना लेंगे। ये बॉक्स बना के मैं यहाँ आती हूँ। तो देखिए अब हम गला बनाए, तो यहाँ पे देखिए मैंने वन टू थ्री फोर, ये फोर बॉक्स बनाए हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बाद वापस से ये वन टू थ्री बॉक्स बनेंगे। यहाँ पे फोर नहीं बनेंगे, यहाँ पे थ्री बॉक्स बनेंगे। यहाँ से देखिए इस कॉर्नर से यार्न को जोड़ेंगे तो ये वाली जो रो है वो इसी तरीके से स्टार्टिंग चैन सेवन लेके स्टार्ट करेंगे और ये जो रो है इसको हम यहाँ से, यहाँ से ज्वाइन करके फिर बनाएंगे। जो सबसे ऊपर वाला स्टिच है उस पे हम यार्न को ज्वाइन करेंगे।
से यार्न ज्वाइन की हमने, देखिए यहाँ पे हमारे ये one one two three four हमने ये बॉक्स बनाए हैं और सॉरी यहाँ तो पूरे हमारे फोर ही हैं। तो यहाँ पे हमने one two three four box बनाए हैं। अब इसके ऊपर वन टू थ्री ये ग्रे वाले जो बॉक्स है वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे और थ्री बॉक्स बनेंगे, ठीक है। तो ये थ्री बॉक्स बना लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे बताती हूँ। बॉक्स बनाना मैं आपको बार बार नहीं बताऊँगी क्योंकि ये बहुत टाइम लगता है इसमें। तो वही रिपीटेड रो है, बस हमें यहाँ से स्टार्ट करना है, ये बता दिया मैंने आपको। वन टू थ्री बॉक्स बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने वन टू थ्री फोर बनाए, फिर देखिए यहाँ पे वन टू थ्री बनाए। अब देखिए यहाँ पे वन टू थ्री यहाँ पे बनेंगे क्योंकि ये वाला जो हाफ हाफ का कम हो रहा है हमारा, ठीक है। तो ये जो फोर की लाइन है, ये देखिए ये फोर है, टू थ्री फोर, तो यहाँ पे थ्री एंड हाफ बनेंगे क्योंकि ये जो हाफ है वो हम यहाँ से जब पूरा बनाएंगे तब हाफ जो pattern है वो यहाँ बनेगा। तो यहाँ पे फिर से तीन बनेंगे, वन टू थ्री। फिर उससे वाले में देखिए पहले मैं बना लेती हूँ फिर आपको बताऊँगी। तो देखिए थ्री वाले के लिए हम फिर वापस से यहीं अटैच, यहीं से अटैच करेंगे, ठीक है। जब आप बनाते जाएंगे ना तो आपको समझ में आएगा। तो आप स्टार्ट, अगर आपको बनाना है तो आप स्टार्ट कीजिए और जैसे मैं बना रही हूँ वैसे देखते देखते बनाते जाइए तो आपको समझ में आएगा। और थोड़ा मैं जब बना लूँगी तो और अच्छे से समझाएंगे। देखिए क्योंकि अभी हाफ हाफ हमारे यहाँ पूरे में बनने हैं, ये ये हमने यहाँ एक हाफ यहाँ आएगा, हाफ रेक्टेंगल, हाफ जो ट्रायंगल, एक हाफ ट्रायंगल यहाँ पूरे में, तभी हमारा ये जो pattern है वो स्ट्रेट बनेगा, स्ट्रेट लाइन तभी आएगी क्योंकि हाफ हाफ हमें और बनाने हैं। तो यहाँ पे अभी ये इसमें हाफ कम हुआ है, अब यहाँ पे हम थ्री बनाएंगे। उनको हम पूरा बनाने के बाद जब पूरा आप गला बना लेंगे और पूरा ऊपर तक बना लेंगे, उसके बाद फिर हम इसको चारों तरफ से इसमें हाफ हाफ जो ट्रायंगल है वो बनाएंगे, तो उससे ही सारी लाइनें जो होंगी वो स्ट्रेट हो जाएंगी। तो देखिए यहाँ पे अब हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, ये हाफ यहाँ बनेगा, थ्री इसमें आए हैं, अभी थ्री इसमें आएंगे, चैन थ्री बनाएंगे, sorry seven, one two three four five six seven, और ये सिक्स स्टिच यहाँ से लेंगे, one two three four five
सिक्स और सेवन्थ वाला स्टिच यहीं से लेंगे जहाँ से हमने ऊन ज्वाइन करी थी। तो ये थ्री जो वो है मैं बना लेती हूँ, थ्री जो बॉक्स है इनको बना लेती हूँ। ये थ्री बना लिए, फिर इसके ऊपर टू आएंगे, फिर उसके ऊपर भी टू ही बॉक्स आएंगे। तो इस तरीके से बनाते हुए मैं पहले ये इस तरफ का गला बना लेती हूँ, फिर आपको बताऊँगी मैंने कितने और कहाँ कहाँ कैसे बनाए हैं, फिर दूसरी तरफ का गला बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये मैंने एक तरफ का गला पूरा कर लिया। अब लास्ट में किस तरीके से बनाना ये बता दूँ। यहाँ पे फोर, फिर हमने देखिए फर्स्ट में फोर, फिर सेकंड वाली रो में भी फोर थे, इसमें थ्री थे, फिर इसमें थ्री, फिर टू, फिर टू, ये वन। अब देखिए जो लास्ट वाला है, अगर आपके देखिए दो पे आपको कंधा आपका हो गया दो, तो ये जो लास्ट वाला है वो हाफ बनेगा, जिससे ये जो साइड है वो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगी लाइन है, ठीक है। और फिर अब यहाँ पे ये मैंने लास्ट बनाया है, अब यहाँ पे हाफ ट्रायंगल बनाऊंगी मैं, ये हाफ बॉक्स बनाऊंगी, जिससे ये जो कंधा है वो यहाँ पे स्ट्रेट हो जाएगा। फिर हम इसकी साइड स्ट्रेट करेंगे। तो देखिए हाफ किस तरीके से बनाना है, ये देखिए ये हमने धागा जोड़ा यहाँ से, चैन सेवन बनाएंगे, one two three four five six seven, six में से स्टिच लेंगे, सिक्स में चैन में से एक एक स्टिच लेंगे, one two three four five six, और जो सेवन्थ वाला है वो इसमें से लेंगे, देखिए फर्स्ट वाले स्टिच में से। अब देखिए दो में से दो दो में से एक बार निकालेंगे, one two three four five six seven. अब देखिए क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट वाला स्टिच है इसको नहीं, इसमें नहीं बनाएंगे, फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, सेकंड वाले से स्टिच उठाएंगे, one two three four five, और ये लास्ट वाला यहाँ पे सिक्स। पहले हमारे सेवन थे, अब सिक्स स्टिच हो गए। दो में से निकालेंगे, one two three four five six, ठीक है। फिर देखिए फर्स्ट वाला स्टिच छोड़ेंगे, इसको छोड़ देंगे, सेकंड वाले से उठाएंगे, one two three
फोर फाइव, अब इसमें फाइव स्टिच रह गए, दो में से एक एक निकालेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। फिर फर्स्ट वाला छोड़ देंगे और सेकंड वाले से स्टिच उठाएंगे, वन टू थ्री और ये फोर, दो में से निकालेंगे, वन टू थ्री फोर। फिर देखिए फर्स्ट वाला छोड़ देंगे, सेकंड वाले से उठाएंगे, वन टू और ये थ्री। फिर दो में से थ्री टाइम्स निकालेंगे, टू थ्री। फिर फर्स्ट वाला छोड़ देंगे, सेकंड वाले से स्टिच उठाएंगे और इसमें ये सेकंड टू में से दो टाइम निकालेंगे। अब देखिए लास्ट वाला जो है इसमें हम एक सिंगल स्टिच बना देंगे। तो ये आपका देखिए हाफ ट्रायंगल बन गया, ये कंधा स्ट्रेट हो गया। अब देखिए ये सारे ट्रायंगल हमें सब तरफ बनाने हैं। तो ये जैसे पहले तो अभी ये एक तरफ का हमारा बन गया गला, अब दूसरी तरफ का भी बनाना है। दूसरी तरफ का किस तरीके से बनाएंगे ये आपको बताती हूँ। अब देखिए पहला हमने ये यहाँ से स्टार्ट किया था, अब देखिए ये दूसरा गला है, दूसरी तरफ का गला है जो इस, इस वाले से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट किया था तो ये अपने आप शेप में आता जाएगा। और देखिए यहाँ से जोड़ेंगे और देखिए जैसे बॉक्स बना रहे थे वैसे बनाते हैं, यहाँ वन टू थ्री बना लेंगे। और फोर्थ वाला बॉक्स किस तरीके से बनाना है ये मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे भी देखिए हम स्टार्ट ऐसे ही करेंगे, इस तरीके से, ये one two three four five six और ये सेवन्थ यहाँ से। तो जैसे बॉक्स बना रहे थे वैसे ही बनेंगे। लास्ट वाला मैं आपको बता दूंगी, वहाँ थोड़ा सा आपको जैसे यहाँ पे ये लास्ट वाला बनाया है वैसे ही इस तरफ जैसे हमने ये फर्स्ट वाला बनाया है यहाँ पे, वैसे हमारा यहाँ पे लास्ट वाला बनेगा, ठीक है। तो पहले मैं ये बना लेती हूँ, यहाँ आ जाती हूँ, वन टू थ्री बॉक्स बना लेती हूँ, फिर फोर्थ वाला बताऊँ। वन टू थ्री ये बना लिया मैंने। अब देखिए फोर्थ वाला बनाएंगे, फोर्थ वाला वैसे ही बनाएंगे जैसे हमने इस तरफ से फर्स्ट वाला बनाया था। चैन सेवन बनाएंगे, one two three four five six seven, और फर्स्ट वाली चेन छोड़ेंगे और सेकंड से सिक्स जो चैन है उनमें एक एक में एक एक स्टिच ले लेंगे।
Two three four five six. देखिए सेवन्थ वाला स्टिच यहाँ से इसमें से लेंगे। Two three four five six seven. फिर जैसे बना रहे थे वैसे ही बना दे, मैं लास्ट में आपको बना के दिखाती हूँ। वैसे ही बनेगा जैसे हम यहाँ पे बना रहे थे। यहाँ से स्टिच उठाएंगे और लास्ट वाला जो स्टिच होगा वो इस वाले, इसके फर्स्ट स्टिच में से उठाएंगे, ठीक है। तो रेक्टेंगल वो बन जाएगा ये एक स्क्वायर। पहले मैं बना लेती हूँ, लास्ट वाली रो में आके आपको बताती हूँ। तो देखिए ये लास्ट वाला देखिए मैंने बना लिया इस तरीके से। फिर देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे, फिर ये बनाएंगे और ये यहाँ से स्टार्ट करके ये थ्री बनाएंगे। फिर देखिए फिर ये पिंक वाले जैसे जस्ट हमने यहाँ बनाया था लास्ट में इस तरीके से बनाना है। ऐसे ही बनाते हुए ऊपर तक आ जाती हूँ मैं, इतने ही स्टिच बनेंगे, देखिए इतने ही, ठीक है। तो ये मैं बना लेती हूँ, फिर आपको आगे बताऊँगी। तो ये हमने लेफ़्ट हैंड साइड का ये बना लिया है, लास्ट वाला ये देखिए वन बनाया है। अब देखिए यहाँ पे हमें हाफ वाला जो बनाना है वो इस तरीके से स्ट्रेट होगा, तो उसको किस, किस तरीके से बनाएंगे ये मैं बता रही हूँ। अगर आपने दो पे छोड़ा है तो आपको यहाँ पे एक हाफ बनाना है, तो आपकी ये जो रो है वो फ्लैट हो जाएगी, कंधे फ्लैट हो जाएंगे। यहाँ पे मैं हाफ बना रही हूँ, मैंने लास्ट में एक पे छोड़ा है। तो ये साइज़ पे डिपेंड करता है कि आपको कितना बड़ा गला बनेगा और कितने आपने ज़्यादा बॉक्सेस लिए हैं, तो हो सकता है आपका दो पे ख़त्म हो जाए। तो मैं यहाँ पे थोड़ा बड़ा ही गला ले रही हूँ, ज़्यादा छोटा हो जाएगा फिर। अब देखिए किस तरीके से बनाएंगे इसको। वन टू, यहाँ से स्टिच लेंगे, टू थ्री फोर फाइव सिक्स, और ये जो सेवन्थ है वो स्टिच हम यहाँ से उठाएंगे। और देखिए दो में से निकालेंगे, one two three four five और ये सिक्स। अब ये फर्स्ट वाला छोड़ेंगे और सेकंड वाले से उठाएंगे, one two three four ये फाइव और देखिए ये सिक्स वाला है जो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे एक स्टिच आ रहा होगा, आपको चैन से दिखाई देगी। यहाँ से ये वाला स्टिच उठाना है इस तरीके से। फिर देखिए दो, फिर दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे। फिर देखिए ये फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, सेकंड से उठाएंगे, हर बार एक स्टिच कम होता जाएगा। वन टू थ्री, और ये जो फोर्थ वाला है वो यहीं से उठाएंगे जहाँ से हमने उसके जस्ट ऊपर वाले से स्टिच से। यहाँ पे एक चैन थी, फिर इसके बाद यहाँ एक चैन आ गई है, ये इस तरीके से दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे। फिर ये देखिए लास्ट फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, यहाँ से सेकंड, थर्ड, और एक यहाँ से उठाएंगे। ये वन टू थ्री, फिर ये फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, सेकंड वाला, और ये लास्ट यहाँ से स्टिच उठाएंगे। यहाँ पे आपको एक चैन दिखाई देगी, आपको स्टिच की काउंटिंग रखनी है। अब ये फर्स्ट, फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, ये जो लास्ट चैन है, एक चैन है यहाँ पे, एक सिंगल स्टिच बना देंगे। तो ये हमारा हाफ ट्रायंगल बन गया, ठीक है। तो इस धागे को मैं यहाँ से काट दूँ। अब देखिए ये मैंने पूरा यहाँ ये गला है हमारा और ये कंधे हैं। अब देखिए ये जो एजेस हैं इनको हम फ्लैट करेंगे, ये सारे यहाँ से लेके पूरे में देखिए यहाँ तक होंगे, ठीक है। तो ये मैं आपको फ्लैट करना बताऊंगी। इसके बाद फिर हम बैक वाला पार्ट बनाएंगे। पहले यहाँ के इस जितने भी एजेस हैं उन पे हाफ हाफ बनेगा। तो ये देखिए आर्म होल पे पिंक वाले हैं, आर्म होल पे देखिए ये आधे आधे ग्रे वाले बनेंगे और यहाँ पे ये पिंक वाले बनेंगे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये हाफ यहाँ का कम हो रहा है ग्रे वाले का और यहाँ पे ये पिंक वाले का कम हो रहा है। तो ये मैं आपको बनाना बता देती हूँ, एक बताऊँगी वैसे ही सारे बनाने हैं। तो देखिए ये यहाँ ये आर्म होल पे ग्रे वाले बनेंगे, यहाँ पे पिंक, पूरे में पिंक बनेंगे, पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक। और देखिए यहाँ पे भी हमें थोड़ा सा, मैं आपको बताऊंगी आगे, यहाँ पे हमारा एक छोटा सा ट्रायंगल, ट्रायंगल से भी आधा स्टिच बनेगा यहाँ पे, जिससे ये स्ट्रेट होगा, ठीक है। तो वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। पहले हम यहाँ पे ये और ये सारे ट्रायंगल जो भी हैं हाफ ट्रायंगल, इनको बना लेंगे। तो देखिए बनेंगे कैसे। ये लास्ट वाला है, यहाँ से हम स्टिच को जोड़ेंगे धागे को।
तो देखिए ये इस तरफ से हम बना रहे हैं, ये यहाँ से स्टार्ट करेंगे और जितने भी ग्रे बनेंगे एक साथ बना देंगे, फिर उसके बाद एक पिंक एक साथ बनेंगे, किस तरीके से बनेंगे। ये हमने यहाँ पे धागा जोड़ा है और देखिए ये एक फर्स्ट यहीं से उठाएंगे और फिर देखिए यहाँ से उठाना शुरू करेंगे, सिक्स स्टिच उठाएंगे, ये फर्स्ट वाला काउंट नहीं कर रहे हैं। One two three four five six, और जो सेवन्थ वाला है वो देखिए ये जो बॉक्स है इसके फर्स्ट वाले स्टिच से उठाएंगे। One two three four five six seven. First वाले फर्स्ट टाइम हमने six seven times two two में से निकाला है। अब देखिए फर्स्ट वाला छोड़ देंगे, ये फर्स्ट है, सेकंड से उठाएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। अब सिक्स टाइम ही स्टिच निकालेंगे, one two three four five six. फिर देखिए नेक्स्ट वाला छोड़, ये इधर ये से, ये फर्स्ट, ये तो हमारा स्टिच है, इसको फर्स्ट काउंट नहीं कर रहे, ये है फर्स्ट। अगर इसमें से निकालेंगे तो धागा निकल जाएगा वापस। इसको हमने छोड़ा, वन टू थ्री फोर फाइव। अब ये यहाँ से तो फाइव टाइम्स निकालेंगे दो दो में से, फिर फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, सेकंड से उठाएंगे, वन टू थ्री फोर, फिर दो में से निकालेंगे, वन टू थ्री फोर, फिर फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, थ्री टाइम्स उठाएंगे, वन टू ये थ्री, दो थ्री टाइम्स निकालेंगे। फिर देखिए ये सेकंड वाला छोड़ेंगे, यहाँ से उठाएंगे वन और यहाँ से उठाएंगे ये टू, फिर टू टाइम्स निकालेंगे वन टू, और जो लास्ट वाला है वो देखिए यहाँ पे एक सिंगल स्टिच बना देंगे। ठीक है, ये देखिए इस तरीके से ये हाफ, ये हमारा कंधा बन गया। ठीक है, इसी तरीके से फिर देखिए जैसे इसको बनाया वैसे ही बनाना है, जस्ट यहाँ से स्टिच उठाएंगे अब one two three four five सिक्स और सेवन्थ वाला यहाँ से उठाएँगे। One, two, three, four, five, six, seven. First वाला छोड़ेंगे, सेकंड से उठाएँगे। One, two, three, four, five और ये सिक्स। इसी तरीके से जब आप इसको पूरा करेंगे तो ये यहाँ पे आके ख़त्म होगा। इसी तरीके से हम ये पूरा साइड है जितने भी हैं। अब देखिए यहाँ से ये वन टू थ्री, यहाँ तो पिंक बनाएंगे, फिर इसके ग्रे बनाएंगे, फिर यहाँ से पिंक बनाएंगे। तो ये हमारा ये जब आप यहाँ पे हाफ बनेगा ना तो ये थोड़ा सा राउंड आ जाएगा, ये आर्म होल जैसा हो जाएगा। ठीक है, तो मैं पूरा बना लेती हूँ। फिर जहाँ पे मैं आपको जहाँ कोने पे बता रही थी कि एक छोटा सा हमारा बॉक्स हाफ बॉक्स बनेगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। पहले मैं पूरे में बना लेती हूँ, इसी तरीके से बनेंगे। तो देखिए ये साइड तो हमने बना ली। अब ये देखिए कॉर्नर बनाने हैं, तो जी हाफ का जो हाफ है वो किस तरीके से बनेगा। तो देखिए यहाँ पे हम, ये मैं इस तरफ से आई हूँ। अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ से ये यहाँ पे अब सिक्स स्टिच उठाएंगे यहाँ से, one two three four five six. देखिए दो में से निकालेंगे, वन, फिर टू, फिर टू में से निकालेंगे, फिर टू में से निकालेंगे। अब देखिए लास्ट के जो थ्री स्टिच है इनमें से एक साथ निकाल देंगे। ठीक है, फिर देखिए फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, सेकंड वाले से स्टिच उठाना शुरू करेंगे, वन टू थ्री फोर, और जो फाइव वाला है वो देखिए यहाँ से उठाएंगे, ये स्टिच से यहाँ से, काउंटिंग का ध्यान रखिएगा। फिर देखिए दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे, फिर दो में से निकालेंगे, और फिर लास्ट के जो है वो थ्री एक साथ निकाल देंगे। फिर देखिए फर्स्ट वाला छोड़ेंगे, सेकंड वाले से स्टिच उठाएंगे, वन, फर्स्ट वाला ये है, वन टू थ्री, और जो फोर्थ वाला है वो देखिए लास्ट वाला ये स्टिच है, यहाँ से उठाएंगे, फिर दो में से निकालेंगे, वन, फिर टू में से निकालेंगे, और फिर जो तीन है इनको एक साथ निकाल देंगे। फिर जो लास्ट के हैं ये देखिए वन टू, लास्ट से स्टिच उठाएंगे,
और इन दोनों को एक साथ निकाल देंगे। तो ये देखिए हमारा हाफ ये ट्रायंगल बन गया है, हाफ का भी, ठीक है। तो सेम ऐसे ही उस तरफ बनेगा, ये इस तरफ, ये देखिए ये इस तरफ भी हमने ऐसे ही बनाया है। तो ये हमारा पूरा जो स्वेटर है ये तैयार हो गया, फ्रंट इसकी साइड तैयार हो चुकी है पूरी। अब हम बैक बनाएंगे। तो देखिए बनाने के बाद आर्म होल में इतनी सी छटाई आई है, ज़्यादा नहीं आई है, इतनी सी छटाई आई, ठीक है। तो ये आर्म होल में आपको देखेंगे, ये आर्म होल इस तरीके से आ रहा है। अब देखिए बैक के लिए हमें क्या करना है, जितना फ्रंट में है आपको पहले हमने फ्रंट बना ली, फिर क्या करना है, चेन्स बनानी है। चेन्स बना के आपको यहाँ से नापना है। तो जितनी आपकी चैन आ रही हो, ठीक है, उतनी आपको चैन बना लेनी है। और फिर जो आपको यहीं से बनाना है, हमें हम जो बॉर्डर है वो बाद में ही बनाएंगे इसका भी। तो जितनी भी आ रही हो आप नाप लीजिए इस तरीके से नाप के, और ये जो बैक वाला हिस्सा है उसको बना लीजिए। तो आर्म होल तक हमें ये बना लेना है। तो ये आप स्टिच इसमें चाहे तो आप सिंगल स्टिच से रो बना सकते हैं, बैक सिंगल स्टिच से बना सकते हैं, हाफ डबल क्रोशिया से बना सकते हैं, डबल क्रोशिया से बना सकते हैं। तो आपको बैक साइड आपको नापनी है और फिर उसको बिल्कुल जब तक इसके बराबर नहीं हो, आप थोड़ा भी आगे पीछे करेंगे तो आगे का हिस्सा पीछे, पीछे का हिस्सा आगे दिखने लगेगा, इसलिए आप बिल्कुल बराबर स्टिच होने चाहिए। तो ये बना के मैं आर्म होल तक बना लेती हूँ इसको, बैक वाली जो साइड है उसको। फिर आर्म होल किस तरीके से छाटने हैं ये बताऊँगी आपको। तो देखिए ये बैक पार्ट मैंने बना लिया है आर्म होल तक, जितने हमारे आर्म होल आ रहे हैं वहाँ तक मैंने बना लिया है इसको। तो आपके जो भी आ रहे हो नीचे से बॉर्डर हम बाद में बनाएंगे। तो यहाँ पे अब हम इसके आर्म होल छाटेंगे। आर्म होल ज़्यादा है नहीं, थोड़े से ही बना लेने हमें। तो देखिए यहाँ पे ये थ्री स्लिप स्टिच बनाऊँगी मैं, one two three four slip stitch बनाएंगे, फोर। अब देखिए जो नेक्स्ट चैन वन बनाएंगे और ये जो नेक्स्ट दो डबल क्रोशिया है, दो स्टिच है, इन दोनों को एक कर देंगे, वन और ये टू, दोनों को एक कर देंगे। तो हमारा आगे की तरफ भी इतना ही आर्म होल है, ज़्यादा आर्म होल है नहीं। तो अगर आप और ज़्यादा हो, आपका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो रहा हो, तो उस हिसाब से स्लिप स्टिच बढ़ा दी, लास्ट के दो स्टिच इस तरीके से बनेंगे। अब यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक स्टिच डबल क्रोशिया बनाते हुए मैं उस तरफ आ जाती हूँ। यहाँ पे जब तक हमारे one two three four one sorry five stitch में स्लिप स्टिच बनाए हमने। ये पहला वाले में हमने स्टिच नहीं बनाया तो ये हो गया, पहला वाला भी नहीं बना, one two three four,
फाइव स्टिच में स्लिप स्टिच, तो यहाँ पे one two three seven stitch बाकी होंगे, वहाँ तक हम हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो आप अपने हिसाब से जब आप नापेंगे, आप आगे वाले स्टिच पे आगे उस पर रख के फिर इसको आर्म होल छाटिएगा। लास्ट में आपको स्लिप स्टिच बनाने हो और दो डबल क्रोशिया को एक साथ बना देना है, इससे आपका आर्म होल छट जाएगा। बस इतना ही करना है। तो यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाते हुए मैं लास्ट में आ जाती हूँ, जहाँ हमारे सेवन स्टिच बाकी रहेंगे। कि ये आर्म होल के दूसरी तरफ आ गए, दूसरे वाला आर्म होल है, यहाँ पे सेवन स्टिच बचे हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये लास्ट के जो दो स्टिच है, सेवन्थ और जो सिक्स वाला है, ये हाफ बनाया और फिर देखिए दूसरे वाले को उठाएंगे और इन दोनों को एक कर देंगे। बस अब यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना। अब ये बाद में जब हम मुंडे बनाएंगे तो उसमें ये एडजस्ट हो जाएगा, इस तरीके से आ जाएगा आर्म होल में। जब हम बॉर्डर बनाएंगे तब चैन वन बनाएंगे, इस तरफ पलटेंगे और देखिए यहीं से नेक्स्ट वाले स्टिच पे स्टिच बनाएंगे, इस पे नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट वाले स्टिच पे स्टिच बनाएंगे। ये आर्म होल बन गया। आप हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाते हुए लास्ट में आ जाएंगे। यहाँ पे भी हम लास्ट वाले स्टिच में स्टिच नहीं बनाएंगे, ये यहाँ पे मैं बना के लास्ट में आ जाती हूँ। तो देखिए आर्म होल की दूसरी तरफ आ गए हैं और जहाँ पे हमने दोनों स्टिच को एक किया था उस स्टिच को नहीं बनाएंगे, चैन वन बनाएंगे और इस तरफ पलट जाएंगे और हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएंगे। ये चैन वन फर्स्ट, ये देखिए यहीं पे एक स्टिच बनाएंगे और हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया। आप चैन थ्री से स्टार्ट करते हो तो चैन थ्री से स्टार्ट कीजिए, मैं चैन वन और वन डबल क्रोशिया से रो स्टार्ट करती हूँ हमेशा, ठीक है। इससे फिनिशिंग अच्छी आती है। तो यहाँ से बस हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएंगे इस तरीके से बनाते हुए, और थोड़ा सा गला पीछे की तरफ भी दूंगी मैं, तो पहले मैं पूरा बना लेती हूँ, फिर लास्ट में गला किस तरीके से देना है ये बताऊँगी आपको। तो देखिए ये बैक पार्ट के मैंने ये आर्म होल बना लिए हैं, गले का शेप मैंने पीछे नहीं दिया है, आप चाहे तो एक या दो रो में दे सकते हैं और गला वैसे ही बनेगा जैसे हम बनाएंगे। और यहाँ पे देखिए ये मैंने नीचे बॉर्डर भी बना लिया है। तो जैसा हमने बैक में बनाया वैसे ही पहले मैं आपको फ्रंट में बता देती हूँ, वैसा ही सेम हम बैक में बनाएंगे। तो इसमें तो मैंने पहले ही बना लिया और पहले हम ऊपर का हिस्सा बनाएंगे, उसके बाद नीचे का बॉर्डर बनाएंगे, नहीं तो ये स्ट्रेच ही नहीं होगा। अगर आप पहले बॉर्डर बना के शुरू करेंगे तो ये इतना स्ट्रेच ही नहीं होगा, ये फर्स्ट जो रो होगी। तो पहले मैं आप बना लेती हूँ, बता देती हूँ आपको बॉर्डर, फिर मैं दोनों पार्ट आपको डिटेल अच्छे से दिखाऊंगी खोल के कि वो किस तरीके से आ रहे हैं, ठीक है। तो ये देखिए पहले इसमें हम मैंने फिनिशिंग कर दी है सारी।
सारे धागे वागे हटा दिए हैं। अब इसमें बॉर्डर बनाएँगे। तो बॉर्डर के लिए मैं यहाँ पे ग्रे कलर यूज़ कर रही हूँ। आपको जो सही लगे वो आप कलर यूज़ कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी, दो का तीन का जो कंफर्टेबल है। थर्ड कलर भी यूज़ कर सकते हैं आप, जो अच्छा लगे देखने में। तो देखिए यहाँ से हम धागे को जोड़ेंगे। पहले बॉर्डर बनाएंगे, फिर बाद में आपस में हम कंधे और इसके साइडें जोड़ेंगे। अगर बॉर्डर पहले आप बना देंगे, बॉर्डर बाद में बनाएंगे तो ये इतना स्ट्रेच ही नहीं होगा, कमर पे थोड़ा सा फिक्स होगा, क्योंकि ये साइड बाद में इतना अलग-अलग स्ट्रेच जो हो रहा है वो जब आप एक साथ राउंड में इसका वो बनाएंगे बॉर्डर तो ये उतना स्ट्रेच नहीं होगा, क्योंकि हमें कमर पे थोड़ा स्ट्रेच ही चाहिए। तो देखिए यहाँ पे चैन वन बनाएंगे और यहीं पे एक डबल क्रोशिया बना देंगे, सॉरी चैन थ्री बनाएंगे, टू थ्री। तो चैन थ्री हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया है। यहाँ से देखिए हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से ये देखिए जितने भी स्पेस दिख रहे हैं हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए मैं लास्ट में आ जाती हूँ इस रो के। ठीक है, हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बना लिया हमने। अब देखिए chain one, sorry chain one three बनाएंगे, वन टू थ्री। तो चैन थ्री जो है वो हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया है। ये देखिए इसके ऊपर स्टिच नहीं बनाएंगे, ये फर्स्ट डबल क्रोशिया। अब देखिए जो सेकंड वाला है इससे हम ये एक स्टिच फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, एक स्टिच बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और फिर एक बैक पोस्ट बनाएंगे। तो इसी तरीके से फिर जब हम चैन थ्री से स्टार्ट करेंगे, बैक पोस्ट पे स्टिच पे बैक पोस्ट स्टिच बनाएंगे और फ्रंट पोस्ट स्टिच पे फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। आप उस तरफ से आएंगे तो आपको बैक पोस्ट फ्रंट पोस्ट में दिखेगा, फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट में दिखेगा। तो जो आपको फ्रंट पोस्ट दिख रहा है आपको फ्रंट पोस्ट बना दीजिए और जो बैक पोस्ट दिख रहा है उसको बैक पोस्ट बना दीजिए। इसी तरीके से बनाते हुए थ्री फोर फाइव जितना बड़ा आपको बॉर्डर चाहिए उतना बना लेंगे। उसके बाद फिर हम इसको जोड़ेंगे। तो पहले मैं दोनों बॉर्डर बना लेती हूँ दोनों में, और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि बनकर कैसे लग रहा है, दोनों साइडें किस तरीके से आ रही हैं, और फिर उसके बाद इसको जोड़ना कैसे है। फिर इसके बाद हम इसकी स्लीव सॉरी आर्म होल बनाएंगे और नेक बनाएंगे।
ठीक है, तो पहले मैं इसके बॉर्डर बना लेती हूँ।
तो देखिए ये मैंने बैक बना लिया। बैक पार्ट में ये आर्म होल इसके बराबर कर दिए हैं। नेक बैक में मैंने नेक नहीं ली है, आप चाहें तो एक या दो रो की ले सकते हैं। और देखिए यहाँ पे ये फ्रंट पार्ट है, ये थोड़ा सा मोड़ रहा है, जब गला बनाएंगे तो सही हो जाएगा। तो अब देखिए क्या करेंगे, इसको एक, एक दूसरे के ऊपर ही ये बॉर्डर आ रहा है, इसको एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और कंधे पे से और साइड से दोनों से सिल लेंगे। मैंने इसमें क्या है, एक सिंगल स्टिच की रो बना ली है बैक पार्ट में, क्योंकि ये डबल क्रोशिया से स्टिच बनाए हैं तो सिलने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, इसलिए मैंने एक रो बना ली है सिंगल स्टिच की, जिससे सिलाई बराबर अच्छे से आ जाएगी, थोड़ी खुली हुई नहीं रहेगी। तो अब देखिए इसको एक दूसरे के ऊपर रखेंगे, कंधे पे से सिल लेंगे और फिर साइड से सिल लेंगे सिंगल स्टिच बनाते हुए। ठीक है, उसमें ज़्यादा सफाई आती है। तो पहले मैं इसको सिल लेती हूँ, फिर इसके बाद इसकी आर्म होल और इसकी नेक का बॉर्डर बनाएंगे।
अब देखिए इसकी नेक बनाएंगे, तो नेक के लिए मैं यहाँ से धागे को जॉइन कर रही हूँ। यहाँ पे हमारा जॉइंट आ जाएगा, इसलिए मैं धागे को यहाँ से जॉइन कर रही हूँ। ये बैक वाली जो नेक है यहाँ से। नेक का बॉर्डर बना रहे हैं। तो देखिए यहाँ से हमने धागे को जोड़ा है, तो यहाँ इसको धागे को इस तरीके से लेंगे, चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री, और देखिए ये नेक्स्ट वाले स्टिच में वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए जो थर्ड और फोर्थ है इन दोनों को एक कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो नेक की बैक साइड है वो फैलेगी नहीं। अगर आप हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएंगे तो ये थोड़ा फैल जाएगी, इसलिए हम हर थर्ड और फोर्थ वाले स्टिच को एक करेंगे। नेक्स्ट वन टू में वन वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू, और जो थर्ड और फोर्थ है इन दोनों को एक कर देंगे। इसी तरीके से मैं यहाँ नेक बना के इस तरफ आ जाती हूँ दूसरे ने ये बैक साइड ख़त्म होने तक। तो देखिए ये बैक में हमने बना लिया, हर थर्ड और फोर्थ स्टिच को हमने एक किया है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, ये फ्रंट का हिस्सा है, यहाँ पे देखिए दो जो स्टिच है उनमें एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और ये टू।
और जो थर्ड वाला स्टिच है उसको स्किप कर देंगे। बहुत पास पास स्टिच हो जाएँगे अगर हर एक में बनाएँगे तो, और दो को एक करेंगे तो भी बहुत पास पास दिखेंगे। तो ये थर्ड वाला स्टिच है, इसको स्किप कर देंगे। फिर दो स्टिच में एक डबल क्रोशिया बनाएँगे, वन टू। फिर जो थर्ड वाला स्टिच है उसको स्किप कर देंगे, फिर नेक्स्ट दो में डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरीके से इसमें थोड़ा सा दूरी हो जाएगी, बहुत पास पास नहीं बनेंगे। ठीक है, तो मैं थोड़ा नेक पे आ जाती हूँ यहाँ बीच में बना के। तो देखिए ये यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये जो बीच वाला जो स्टिच है इस पे हमें स्टिच बनाना है, ये स्टिच हमारा नहीं छूटना चाहिए। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक स्किप किया, यहाँ पे one two three four five six पे मैं एक हर एक पे एक एक डबल क्रोशिया बना दूँगी। टू थ्री फोर फाइव सिक्स, जिससे हमारा जो वी नेक है वो ख़राब नहीं होगा। अगर यहाँ पे स्टिच नहीं बने तो वो वी नेक का शेप ख़राब हो जाएगा। अब यहाँ से फिर से एक स्टिच छोड़ेंगे और नेक्स्ट दो में वन वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, तो इसी तरीके से बनाते हुए मैं लास्ट में आ जाती हूँ। तो ये देखिए बनाते हुए ये रो के एंड में आ गई हूँ मैं। अब ये जो चैन थ्री से हमने रो स्टार्ट की थी, थर्ड वाली चैन पे इसको स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। सेकंड वाली रो बनाएंगे नेक की, चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री। अब देखिए इस रो में हमें एक फ्रंट पोस्ट स्टिच बनाना है, एक बैक पोस्ट स्टिच बनाना है। तो जो स्टिच हमने दो एक साथ बनाए हैं बैक नेक में, उन दोनों को एक साथ ले लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये दोनों हैं, इनको साथ में ले लेंगे। एक स्टिच फ्रंट पोस्ट बनाना है, एक स्टिच बैक पोस्ट बनाना है। तो इसको बनाते हुए पूरा राउंड में वापस बनाते हुए यहीं पे आ जाते हैं। तो देखिए ये सेकंड रो मैंने बना ली है। अगर आपको लगता है कि ये गला आपको बहुत ज़्यादा छोटा हो रहा था, आप फोर फोर या फिफ्थ वाले स्टिच को छोड़ दीजिए। इस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा पास पास या बहुत बहुत ज़्यादा दूर दूर नहीं रखना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ से मैं फोर्थ सॉरी थर्ड वाली रो बना रही हूँ नेक की। चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री। और देखिए यहाँ से जो फ्रंट पोस्ट बनाया था उसको फ्रंट पोस्ट बनाना है और जो बैक पोस्ट बनाया था उसको बैक पोस्ट बनाना है। इसी तरीके से बनाते हुए मैं यहाँ पे नेक के पास आ जाती हूँ। यहाँ पे one two three four five, यहाँ पे टू स्टिच ये फ्रंट पोस्ट बाकी रहेंगे। ये नेक की, ये हमारा बीच वाला है, मैं इसको मार्क कर देती हूँ। तो यहाँ पे आ जाएंगे फोर स्टिच यहाँ पे बाकी रहेंगे। जब मिडिल स्टिच ये हमारा, ये मिडिल स्टिच है, ये फ्रंट पोस्ट वाला, इसको मार्क कर लेते हैं। तो यहाँ पे जब हमारे फोर स्टिच बाकी रहेंगे, one two sorry one two three four, एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट, एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट, तो यहाँ पे आ जाऊँगी मैं बनाते हुए, ठीक है। एक स्टिच में ये जो फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट जैसे बना रहे थे वैसे बनाते हुए यहाँ आ जाएंगे। तो देखिए ये यहाँ पे आ गए हैं, ये हमारे one two three four stitch बाकी। अब ये देखिए ये जो दो फ्रंट स्टिच हैं इन दोनों को एक साथ ले लेंगे, बीच का जो बैक पोस्ट स्टिच है इसको रहने देंगे और दो फ्रंट स्टिच हैं इनको एक साथ बना देंगे, ठीक है। अब ये जो बैक पोस्ट है इसको बैक पोस्ट ही बनाएंगे नेक्स्ट वाले को, फिर जो मिडल वाला फ्रंट पोस्ट है इसको फ्रंट पोस्ट ही बनाएंगे, और ये जो दो फ्रंट पोस्ट स्टिच है इसके बाद वाले, ये पहले एक इसके नीचे बैक पोस्ट बनाएंगे, इससे जस्ट बाद वाला, और ये जो दो फ्रंट पोस्ट है इन दोनों को एक साथ बना देंगे इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर मैंने शायद गलत तरीके से बना दिया, एक साथ नहीं लेना, इस तरीके से बनाएंगे फ्रंट पोस्ट को। ये देखिए ये, ये फर्स्ट फ्रंट पोस्ट और ये जो सेकंड वाला फ्रंट पोस्ट है इसको इन दोनों को एक साथ बना देंगे। फिर इसके जो नेक्स्ट बैक पोस्ट स्टिच है इसको नॉर्मली बनाएंगे, और ये जो मिडल वाला फ्रंट पोस्ट स्टिच है हमारा, ये मिडल वाला है, इसको ऐसे ही बनाएंगे। फिर इससे बाद वाला जो बैक पोस्ट स्टिच है उसको भी नॉर्मली बनाएंगे। अब देखिए ये जो दो फ्रंट पोस्ट स्टिच हैं इनको एक साथ बनाना है। ये बैक पोस्ट हमने छोड़ दिया, ये फ्रंट पोस्ट उठाएंगे। अब देखिए जो एक बैक पोस्ट है जिसको बैक पोस्ट बनाना है, फ्रंट पोस्ट है उसको फ्रंट पोस्ट बनाना है। तो इसी तरीके से बनाते हुए मैं रो के लास्ट में आ जाती हूँ। अब देखिए एक रो और बनाएंगे, उसमें हम पूरा शेप दे देंगे गले का। अब यहाँ से ये फोर्थ रो है, वन टू थ्री फोर्थ हो गई शायद। तो आप ये स्टिचेस जो मैंने बताया है आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्टिचेस को कैसे एडजस्ट करना है ये मैं आपको बता रही हूँ। तो आपका जो भी साइज़ हो आप गले को उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। चैन थ्री बनाएंगे और जो फ्रंट पोस्ट है उसको फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, जो बैक पोस्ट है उसको बैक पोस्ट बनाएंगे। और देखिए यहाँ पे आ जाएंगे, ये, ये फ-, ये मिडिल वाला स्टिच है, इससे जस्ट पहले वाला जो फ्रंट हमने दो स्टिच को एक किया था यहाँ तक बना लूँगी मैं, बनाते हुए यहाँ आ जाती हूँ।
अब देखिए ये मिडिल में आ गए हम यहाँ पे। अब देखिए क्या करना है, गला किस तरीके से बनाना है। ये हमने दो फ्रंट पोस्ट स्टिच को एक किया था, इस स्टिच को बनाएंगे पहले। ये बीच के हमने ये बैक पोस्ट बनाया हुआ है, ये फ्रंट पोस्ट दो स्टिच को जिसको एक किया था, ये हमने इसको आधा बनाया। फिर देखिए ये बीच वाला स्टिच छोड़ेंगे और ये जो नेक्स्ट वाला ये मिडिल फ्रंट पोस्ट स्टिच है इसको उठाएंगे और देखिए इसको भी इस तरीके से बनाएंगे। फिर से धागा लपेटेंगे। अब ये जो थर्ड वाला स्टिच है जो हमने दो स्टिच को ये किया था फ्रंट पोस्ट को, इसको उठाएंगे और इनको इस तरीके से एक कर देंगे। ठीक है, ये हमारे गले का शेप आ जाएगा इस तरीके से। अब यहाँ से जो फ्रंट पोस्ट है उसको फ्रंट पोस्ट बनाना है, जो बैक पोस्ट है उसको बैक पोस्ट बनाना है। तो इसी तरीके से इस रो को मैं पूरा कर लेती हूँ। फिर इसके आर्म होल बनाएंगे हम। अब देखिए आर्म होल बनाएंगे। आर्म होल के लिए यहाँ से हम धागे को ज्वाइन करेंगे और आपको बस ये ध्यान रखिएगा आर्म होल बनाते समय कि जितने आपने एक आर्म होल में स्टिच लिए हैं उतने ही लीजिएगा काउंट करके, नहीं तो आपके एक आर्म होल बड़ा और एक आर्म होल छोटा लगेगा, क्योंकि थोड़ा सा स्टिच एक दो तीन स्टिच ज़्यादा हुए और शेप में अंतर आने लगता है, देखने में अच्छा नहीं लगता और साइज़ भी सही नहीं बनेगा बिना काउंटिंग के बनाएंगे तो। चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री, और देखिए यहाँ पे हम हर एक स्टिच में एक एक स्टिच लेंगे। चैन थ्री को फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट कर रहे हैं और यहाँ से हर एक स्टिच में एक एक स्टिच लेंगे। तो यहाँ पे बनाते हुए मैं वापस राउंड में यहाँ आ जाती हूँ। ठीक है, तो देखिए ये फर्स्ट रो हमने बना ली है। अब ये थर्ड वाली जो चैन है इसमें इसको स्लिप स्टिच से अटैच करेंगे। जो हमने स्टार्टिंग में चैन थ्री बनाई थी, थर्ड वाली चैन में चैन थ्री बनाएंगे, वन टू थ्री, एक फ्रंट पोस्ट स्टिच बनाएंगे और एक बैक पोस्ट स्टिच बनाएंगे। एक फिर एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, एक बैक पोस्ट बनाएंगे। तो इसी तरीके से थ्री फोर जितनी रो आपको बनानी है राउंड राउंड हम इसको बनाते जाएंगे। तो इसको मैं पूरा बना लेती हूँ और बनाने के बाद दिखाती हूँ आपको कि ये बन के कैसा लग रहा है।
तो देखिए ये मैंने पूरा बना लिया है और इसका गला स्ट्रेची है तो पहनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। फ्रंट पोस्ट बैक पोस्ट बनाएं तो आराम से आ जाएगा। और देखिए कितना अच्छा लग रहा है और
ये इसकी जो चेस्ट है वो आप हाफ में नापेंगे इस तरीके से तो 16 पॉइंट हाफ इंचेस है। ये 32 चेस्ट को आराम से आ जाएगा और ये जो इसकी लेंथ है वो 22 इंचेस है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा। Thanks for watching.